Hi guys and welcome back to the channel DeepakYadavEducation. Welcome to the daily current affairs of 15th of February 2022। तो गाइस आज है तारीख 15 फरवरी 2022 और है ट्यूसडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं, बट उससे पहले गाइज अगर आप लोग को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। साथ ही साथ अगर आप लोग मुझसे कनेक्ट होना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे इंस्टाग्राम आईडी का लिंक भी दिया गया है, वहां पर जाकर आप लोग कनेक्ट होकर अपनी क्वेरीज मुझसे पूछ सकते हो। और जैसा कि आप लोगों को पता है ये वीडियो upsc और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पर हम लोग डेली बेसिस पर बहुत सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स का डिस्कशन करते हैं, फिर साथ ही साथ वन वर्ड क्वेश्चंस को भी देखते हैं। मतलब कि आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छे से सुनना है। देन उसके बाद लास्ट मैंने आप लोगों के लिए कुछ क्वेश्चंस को लगा रखे हैं, इन सभी क्वेश्चंस के जो आंसर्स हैं आप लोग को इस वीडियो में मिल जाएगा। तो वीडियो को अच्छे से सुनना, देन उसके बाद लास्ट में इनको सॉल्व करना, जिससे कि आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस बिल्टअप होगा कि हाँ यार मैं इन क्वेश्चंस को काफ़ी अच्छे से सॉल्व कर पाया हूँ। नाउ अब हम लोग क्या करेंगे, अपने कल वाले क्वेश्चंस की आंसर की इसको देखेंगे, क्योंकि इन क्वेश्चंस का डिस्कशन डेली बेसिस पर चलता है। तो मैं आप लोग को आंसर की बता देता हूं ताकि आप लोग चेक कर सको कि आपने कितने क्वेश्चन कल सही किए थे और कितने गलत किए थे। कल आपसे पहला क्वेश्चन पूछा गया था कि देखो मिडिवल इंडिया के टाइम की बात है, लोन्स देना स्टार्ट किया गया था फार्मर्स को, तो किसानों को लोन देना स्टार्ट किया गया था किसके शासन में, वो है मोहम्मद बिन तुगलक। अगला क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया था, जो एक लिस्ट है जिसके अंदर टॉप 20 मोस्ट पॉल्यूटेड शहर है जहां पर प्रदूषण सबसे ज़्यादा है, इस लिस्ट के अंदर टॉप 20 में से भारत के कितने शहर है, तो भारत के 14 शहर आपको देखने को मिलेंगे। अगला क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया था, एक प्रोसेस है जहां पर छोटे-छोटे न्यूक्लियाई के ऊपर फोर्स डालकर, प्रेशर डालकर उनको एक बड़ा न्यूक्लियाई बना दिया जाता है, इनमें एक फ्यूजन होता है। उस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं न्यूक्लियर फ्यूजन। कल डिटेल से मैंने आप लोगों को बताया था न्यूक्लियर फ्यूजन और न्यूक्लियर फिशन के बीच में क्या डिफरेंस है। अगले क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया था, जो आइटर के अंदर मेंबर्स हैं, आइटर के मेंबर्स चाइना है, यूरोपियन यूनियन है, यूएस है, रशिया है, इसके अलावा भी कुछ मेंबर्स हैं, वो कौन-कौन से हैं, वो है इंडिया, जापान, साउथ कोरिया। अगला क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया था कि अभी एक ऑपरेशन के अंडर में काम किया जा रहा है जहां पर ट्रेन्स के ऊपर फोकस किया जाएगा। ट्रेन में जो भी ट्रैफिकिंग होती है, मानव की तस्करी होती है, उसको रोकने के लिए एक ऑपरेशन चलाया गया है। उस ऑपरेशन का नाम क्या है, उसका नाम है ऑपरेशन ए ए एच टी। अगला क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया था, हाल ही में एक मिनिस्ट्री ने fifth national award for innovation and good practices in educational administration को प्रेजेंट किया है, वो कौन सी मिनिस्ट्री है, वो है ministry of education. I hope आप लोगों ने सभी के आंसर्स काफ़ी अच्छे से दिए होंगे। नाउ स्टार्ट करते हैं हम लोग डिस्कशन को। यह है हमारा आज का सबसे पहला आर्टिकल, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल ये होने वाला है। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से वही बात बोलना चाहूँगा जो मैं डेली बेसिस पर बोलता हूँ।
कि चाहो तो आप लोग साथ ही साथ नोट्स को प्रिपेयर कर सकते हो, अदरवाइज इस लेक्चर का पीडीएफ आपको प्रोवाइड करवा ही दिया जाता है। दिन में जब भी टाइम मिले इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना और उसके बाद इसमें से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को अपने नोट्स के अंदर इनकॉर्पोरेट कर लेना। नाउ ये जो आर्टिकल है पुलिस रिफॉर्म्स के बारे में बात करता है, तो सिंपली इस आर्टिकल को आप लोग रिलेट कर सकते हो जीएस पेपर टू पॉलिटी से, ठीक है। अब देखो हुआ क्या है, एक पार्लियामेंट्री पैनल रिपोर्ट है जिसको टेबल किया गया और इस रिपोर्ट के अंदर बताया गया कि हम लोगों को पुलिस रिफॉर्म्स की ज़रूरत है, जो भी हमारा पुलिस विभाग है इसके अंदर बदलाव की ज़रूरत है। वो बदलाव क्या-क्या हो सकते हैं उसको हम आगे डिस्कस करेंगे। तो इस पर्टिकुलर आर्टिकल का कॉन्टेक्स्ट क्या है वो आप लोगों को ये देखने को मिलेगा ये न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि हाल ही में पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी ने होम अफेयर्स के पास यहाँ पर बताया, एक रिपोर्ट टेबल करी और बताया कि भाई हम लोग को एक रिफॉर्म्स की ज़रूरत है, एक बदलाव की काफ़ी हद तक आवश्यकता है। बहुत सारी परेशानियाँ आज के टाइम पर पुलिस फोर्सेस फेस कर रही हैं, उनको हम लोग निपटा सकते हैं ये बदलाव करके। तो कौन-कौन से बदलाव हो सकते हैं उस रिपोर्ट ने बताया है। तो इस रिपोर्ट के की पॉइंट्स के ऊपर आते हैं डायरेक्टली। पहला पॉइंट यहाँ पर इस रिपोर्ट ने क्या बताया कि सबसे पहले आज के टाइम पर एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि जो हमारा पुलिस विभाग है इसके अंदर जो वेमेन का रिप्रेजेंटेशन है वो बहुत ज़्यादा कम है, ठीक है, वेमेन का रोल बहुत कम देखने को मिलेगा। तो इस रिपोर्ट ने हमारी केंद्र सरकार से बोला कि आप स्टेट्स को और साथ ही साथ यूनियन टेरिटरीज़ को एडवाइस दो कि वो क्या करें, जो वेमेन का रिप्रेजेंटेशन है पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर वो 33% से इंक्रीज़ कर दें। 33% तक यहाँ पर आपको एक तरीके से आप कह सकते हो रिप्रेजेंटेशन देखने को मिलेगा वेमेन का। तो जो भी हमारा पुलिस डिपार्टमेंट है यहाँ पर 33% वेमेन भी होनी चाहिए, इसके ऊपर फोकस किया गया इस रिपोर्ट के थ्रू। नाउ अब एक क्वेश्चन ये होगा कि अगर यहाँ पर रिप्रेजेंटेशन वेमेन का बढ़ेगा तो मेन की जॉब यहाँ पर कम हो जाएगी। तो यहाँ पे बोला गया आपको जॉब बिल्कुल भी नहीं कम करनी है, ये जो 33% जॉब बढ़ानी है वेमेन के लिए वो जॉब अलग से आपको क्रिएट करनी होंगी, ठीक है। तो ये आपको एडिशनल एक अलग से पोस्ट क्रिएट करनी होंगी वेमेन के लिए इसी पर्टिकुलर पुलिस डिपार्टमेंट में, जहाँ पर वेमेन का रोल भी बढ़ेगा, प्लस जो ये पुलिस के जो भी लोग हैं वो भी इंक्रीज होंगे। इससे क्या होगा, इससे पुलिस पॉपुलेशन रेशियो इंप्रूव होगा, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा पॉपुलेशन के ऊपर एक अच्छे खासे अमाउंट के नंबर में पुलिस देखने को मिलेगी जो कि अच्छे से लोगों को कंट्रोल कर पाएगी, ठीक है, उनको मॉनिटर कर पाएगी। तो बेसिकली क्या है, इस रिपोर्ट ने बताया कि भाई वेमेन का रिप्रेजेंटेशन बहुत ज़्यादा आवश्यक है और वेमेन को यहाँ पर लेकर आना चाहिए। उसके बाद दूसरा पॉइंट क्या बताया गया कि देखो आज के टाइम पर बहुत सारे पुलिस वाले हैं जिनके ऊपर काफ़ी स्ट्रेस है, तो उन पुलिस वालों को सिखाओ कि कैसे स्ट्रेस को हम लोग मैनेज कर सकते हैं। उनको रेकमेंड करो ऑनलाइन ऑफलाइन मॉड्यूल्स, उनको जो भी स्ट्रेस है उस स्ट्रेस को कम करने के लिए बताओ हम लोग योगा, एक्सरसाइज या फिर काउंसलिंग या ट्रीटमेंट के तौर पर इनको कम कर सकते हैं। तो जो भी प्रोसेस है वो उनको बताया जाए ताकि उनका स्ट्रेस हम लोग कम कर सकें। अगला यहाँ पर रिफॉर्म बताया गया कि आपको लॉ इन्फोर्समेंट और इन्वेस्टिगेशन विंग को अलग-अलग रखना होगा। देखो इसमें क्या डिफरेंस है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये।
जब भी हम लोग पुलिस डिपार्टमेंट की बात करते हैं तो एक इधर लॉ इन्फोर्समेंट जो कि कानून को लागू कर रही है, दूसरी इन्वेस्टिगेशन विंग। एक तरफ यहाँ पर इन्वेस्टिगेशन करने वाले ऑफिसर्स अलग होते हैं और दूसरी तरफ जो लॉ इन्फोर्समेंट है जिनको लॉ को लागू करवाना है, डंडे बंडे मार कर यहाँ पर इंसान को सीधा करना है, इनका काम अलग है। लेकिन आज के टाइम पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या हो रही है कि एक ही व्यक्ति, मान लो एक ही पुलिस वाला है, इसको दोनों काम दे रखे हैं कि वो इन्वेस्टिगेशन भी करेगा प्लस उसके बाद यहाँ पर वो एक तरीके से लॉ इन्फोर्समेंट भी करेगा। तो ये बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं हो पाएगा और इससे यहाँ पर आप कह सकते हो जो पुलिस की पोटेंशियल है वो और ज़्यादा कम होती हुई नज़र आएगी। तो सबसे बड़े बदलाव की ज़रूरत है कि आप लोगों के लिए इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर अलग होना चाहिए और लॉ इन्फोर्समेंट वाला ऑफिसर अलग होना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप एक ही व्यक्ति से सारे काम करवा सको, इससे काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती हैं। अगले पॉइंट में क्या बताया गया, ये तो आपने देख लिया कि क्या-क्या बदलाव की ज़रूरत है। साथ ही साथ बताया गया आज के टाइम पर बहुत सारे पुलिस वाले हैं जिनकी कंडीशंस कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं है, तो कंडीशंस जिनकी अच्छी नहीं है उनकी कंडीशन को अच्छा किया जा सके। इस कमेटी ने यहाँ पे बताया कि बहुत सारे जो पुलिस वाले हैं उनके पास जो हाउसिंग है, मतलब जो घर वगैरह है वो प्रॉपर घर देखने को मिलेगा नहीं, ठीक है, उसका जो सेटिस्फैक्शन लेवल है वो बहुत ज़्यादा कम है, तो आपको उसको इम्प्रूव करना होगा। साथ ही साथ ये भी बताया गया अगर हम बात करें ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के अंदर भारत में बहुत सारे पुलिस स्टेशन है जहां पर टेलीफोन और प्रॉपर वायरलेस कनेक्टिविटी नहीं देखने को मिलेगी, जो टॉकी वॉकी होता है वो कनेक्टिविटी नहीं मिलेगी, टेलीफोन के कनेक्शन नहीं है और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट कनेक्शंस इन पुलिस स्टेशन के अंदर देखने को नहीं मिलेंगे। सबसे ज़्यादा अरुणाचल प्रदेश, ओडिशा, पंजाब ये सफ़र कर रहे हैं। यहाँ पर आप देख पाओगे बहुत सारे एरिया ऐसे हैं, बहुत सारे पुलिस स्टेशन ऐसे हैं जहाँ पर टेलीफोन का कनेक्शन नहीं मिलेगा। तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है अपने आप में, तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना पड़ेगा, ऐसा यहाँ पर इस रिपोर्ट ने बताया। नेक्स्ट क्या बताया, देखो पीपल फ्रेंडली पॉलिसिंग हम लोग को देखने को मिलती है। देखो पुलिस के अंदर हम लोग को क्या करना है, एक ट्रांसपेरेंट और इंडिपेंडेंट सिस्टम होना चाहिए, पीपल फ्रेंडली होना चाहिए, लोग यहाँ पर दोस्त मान के एक तरीके से आगे चीज़ों को बढ़ा सकें और जो पुलिस है वो यहाँ पर पीपल फ्रेंडली हो तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, ऐसा भी बताया गया। उसके बाद अगला आपको ये देखने को मिलेगा, अगला पॉइंट बोलता है लैक्स इंप्लीमेंटेशन ऑफ लॉ। मतलब देखो हमारे पास मॉडल पुलिस एक्ट 2006 है, ठीक है, फिर उसके बाद यहाँ पर जो ये एक्ट है इसको अमेंडमेंट करने के बाद भी और भी बहुत सारी चीज़ें हमारे पास, तो पुलिस को लेकर बहुत सारे एक्ट हमें देखने को मिलेंगे। बट क्या है, जो पुलिस के अंदर बदलाव हो रहा है वो बहुत स्लो हो रहा है। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम आज के टाइम पर क्या है, जो ये एक सेकेंड माइक गिर गया, माइक गिर गया था यार नीचे। हाँ, सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, जो ये पुलिस के अंदर रिफॉर्म्स देखने को मिल रहे हैं, जो ये बदलाव देखने को मिल रहे हैं, वो बहुत धीमी गति से हो रहे हैं। उसको तेज़ करो, उसको इंक्रीज़ करो और पुलिस रिफॉर्म्स के अंदर आपको थोड़ा सा तेज़ गति लेके आनी पड़ेगी, चेंजेस जल्दी जल्दी करने होंगे जिससे हम लोग पुलिस को और ज़्यादा, इस डिपार्टमेंट को और ज़्यादा बेहतर बना सकें। साथ ही साथ जो बॉर्डर पुलिस हैं उनको भी यहाँ पर ट्रेनिंग देनी होगी, बॉर्डर के ऊपर हम लोग यहाँ पर प्रॉपरली पुलिस को तैनात कर सकते हैं। ये छोटे छोटे पॉइंट्स मेंशन करे गए।
लेकिन जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ। साथ साथ बताया गया कि बहुत सारा जो फंड है वो यहाँ पर प्रॉपरली यूटिलाइज नहीं हो पाता है, तो यहाँ पर बताया गया कि उस फंड का प्रॉपरली यूटिलाइजेशन करना भी ज़रूरी है। ये बताया गया कि बहुत सारा पैसा आता तो है लेकिन लगाया नहीं जाता है, तो उस पैसे को आप लोगों को प्रॉपरली खर्चना होगा ताकि हम लोग पुलिस को या फिर पुलिस डिपार्टमेंट को और ज़्यादा बेहतर बना सकें। क्लियर हुआ? अब बात करते हैं पुलिस रिफॉर्म्स का एग्जैक्टली मतलब होता क्या है। तो पुलिस रिफॉर्म का मतलब होता है ट्रांसफॉर्म करना इनकी कल्चरल वैल्यूज़, पॉलिसीज़, प्रैक्टिस, यानी पूरी तरह से पुलिस ऑर्गेनाइजेशन को बदल देना। ये हमारा रिफॉर्म हुआ, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है, हम लोग इम्प्रूव करते हैं पुलिस डिपार्टमेंट को, साथ ही साथ यहाँ पर फोकस करते हैं कि जो पुलिस का इंटरेक्शन है दूसरी सेक्टर के लोगों से वो और ज़्यादा इंप्रूव हो जाए। ये मेन फोकस यहाँ पर रखा जाता है। तो बेसिकली मतलब नाम से पता चल रहा है पुलिस रिफॉर्म, तो ज़्यादा इसमें कुछ घुसने की ज़रूरत नहीं है कि यहाँ पुलिस के अंदर बदलाव करने की आवश्यकता है, उसी को लेकर चर्चा की जाती है। उसके बाद एक लास्ट पॉइंट यहाँ पर ये देखने को मिलेगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जो ये पुलिस विभाग है ये कहाँ पर आता है, तो हमारे शेड्यूल सेवन के अंदर आपको पता होगा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में शेड्यूल सेवन के अंदर आपको तीन लिस्ट देखने को मिलेगी। एक है स्टेट लिस्ट और दूसरी है यूनियन लिस्ट और तीसरी है कंकरेंट लिस्ट। स्टेट लिस्ट के अंदर जो भी सब्जेक्ट है वहाँ पर हमारी राज्य सरकार लॉ बनाती है, यूनियन लिस्ट के अंदर जो भी सब्जेक्ट है वहाँ पे हमारी केंद्र सरकार लॉ बनाती है, और कंकरेंट लिस्ट के अंदर जो भी सब्जेक्ट हैं इसके ऊपर हमारी जो एक तरीके से दोनों सरकारें मिलकर लॉ बनाती हैं। तो ये जो पुलिस का डिपार्टमेंट है ये किस में आता है, ये स्टेट लिस्ट में आता है, आपको ध्यान रखना है। शेड्यूल सेवन के अंदर स्टेट लिस्ट के अंदर ये देखने को मिलता है पूरा का पूरा पुलिस डिपार्टमेंट। अब पुलिस के अंदर रिफॉर्म्स लाने के बारे में जो चर्चा है, पुलिस के अंदर बदलाव लाने के बारे में चर्चा बहुत पहले से हुई है, nineteen seventeen seven, nineteen seventy seven से चल रही है, ठीक है। नेशनल पुलिस कमीशन आया, अलग अलग कमेटी आई, यहाँ पे आप देखोगे राइबेरियो कमेटी आई, उसके बाद पद्मनाभैया कमेटी आई, मलिमत कमेटी आई, पुलिस एक्ट ड्राफ्टिंग कमेटी आई, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट के कुछ डायरेक्शंस दिए गए Prakash Singh versus union of India के ऊपर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये सारी जो कमेटी हैं, केसेस जो भी हुए हैं, ये सब पुलिस रिफॉर्म्स के बारे में चर्चा करते हैं कि भाई हमें आज के टाइम पर पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर एक बदलाव की ज़रूरत है, ठीक है। मैं भी आप लोगों को थोड़ा सा डिटेल से बताऊंगा इसके बारे में भी। साथ ही साथ बताया गया कि क्या-क्या हम लोग रिफॉर्म्स लेकर आ सकते हैं, ठीक है। पहला रिफॉर्म क्या है, मॉडर्नाइजेशन ऑफ पुलिस फोर्सेस। जो भी हमारे पुलिस फोर्सेस हैं उनके अंदर हम लोग क्या कर सकते हैं, मॉडर्नाइजेशन कर सकते हैं, चीज़ों को हम लोग नया कर सकते हैं। अब ये modernisation of police forces scheme है, इसको लेकर हम स्कीम चलाते हैं। इस स्कीम की स्टार्टिंग 1969 से लेकर 1970 के बीच में हो चुकी थी। और यहाँ पर हमारा मेन मकसद है हम लोग प्रॉपरली जो पैसा है उसको यूटिलाइज़ करें। सरकार जो भी पैसा अनाउंस कर रही है पुलिस डिपार्टमेंट के लिए उसको प्रॉपर यूज़ किया जा सके, क्योंकि वो प्रॉपर यूज़ नहीं हो पाता है। तो इस स्कीम का मेन मकसद है उसका प्रॉपर यूज़ हो। साथ ही साथ क्या हो कि हम लोग नए नए वेपन्स पुलिस वालों को खरीद कर दें, ठीक है। जो भी हमारी पुलिस फोर्सेस है उसकी मोबिलिटी के ऊपर काम किया जा सके। और साथ ही साथ हम लोग यहाँ पर क्या कर सकें, पुलिस का जो वायरलेस सिस्टम है उसको अपग्रेड कर सकें, नेशनल सैटेलाइट नेटवर्क का यूज़ कर सकें। तो बेसिकली यहाँ पर नई नई टेक्नोलॉजीज़ को प्रोवाइड करवाएं पुलिस वालों को, ये हमारा मेन मकसद है और ये सारे हम लोग बदलाव कर सकते हैं, ऐसा बताया गया।
दूसरा यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। दूसरा आप देख पाओगे यहाँ पे बोला गया सुप्रीम कोर्ट ने खुद प्रकाश सिंह केस के अंदर, प्रकाश सिंह केस एक बहुत इंपॉर्टेंट केस है जब भी हम लोग पुलिस रिफॉर्म्स के बारे में बात करते हैं। आपने बड़े बड़े केस के बारे में सुना होगा, केस पुत्तास्वामी केस है ना, और भी बहुत बड़े बड़े केस आपने सुने हैं। तो वैसा ही केस आपको ये प्रकाश सिंह केस देखने को मिलता है, बट ये बात करता है पुलिस रिफॉर्म्स के बारे में। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने खुद बोला, सुप्रीम कोर्ट ने बोला क्या कर सकते हैं हम लोग, क्या बदलाव कर सकते हैं। तो इस वाले पिक्चर को देखो, सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि आपको क्या करना होगा, एक स्टेट सिक्योरिटी कमीशन बनाना होगा, ठीक है। आपका जो भी डीजीपी होता है उसका दो साल का टेन्योर रखना होगा। होता क्या है यहाँ पर कि जैसे ही कोई पॉलिटिकल पार्टी बदली तो यहाँ पर डीजीपी को चेंज कर देते हैं। तो यहाँ पर ऐसा होना चाहिए जो डीजीपी है एक उसको दो साल का टर्म तो मिले। देखो होता क्या है ना कि मान लो यहाँ पर एक पर्टिकुलर एरिया है ये वाला, इसमें अभी अभी एक नया डीजीपी आया और मान लो सरकार अभी तुरंत बदल गई यहाँ पर, तो वो सरकार डीजीपी को हटा देगी। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। यहाँ पर जो भी डीजीपी बनाए कम से कम दो साल तक वहाँ पर रहे, चीज़ों को अच्छे से देखे और चीज़ों के ऊपर सुधार करे, ठीक है, ऐसा बताया गया। प्लस इन्वेस्टिगेशन के लिए जैसा मैंने आपको बताया, जो इन्वेस्टिगेशन के लिए ऑफिसर है वो अलग होना चाहिए और लॉ एंड ऑर्डर के लिए अलग होना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और अलग अलग बॉडी को बनाना पड़ेगा, आपको पुलिस एस्टेब्लिशमेंट बोर्ड को बनाना होगा, पुलिस कंप्लेंट अथॉरिटीज़ को आप लोग बना सकते हो, नेशनल सिक्योरिटी कमीशन को बना सकते हो केंद्र सरकार लेवल पर। ये सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि आप लोग ये नई नई बॉडीज़ बनाओ जो कि यहाँ पर क्या काम करेगी, पुलिस रिफॉर्म्स के ऊपर काम करेगी, हमारे पुलिस विभाग को और ज़्यादा बेहतर बनाएगी। तो ये सब सुप्रीम कोर्ट ने खुद बोला था। तो हम लोग क्या क्या बदलाव कर सकते हैं, मैं आप लोग को ये सारी बातें बता रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर लास्ट पॉइंट क्या है कि जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है उसको रिवैम्प करने की आवश्यकता है। देखो पुलिस रिफॉर्म्स तो एक तरफ चल ही रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ हमें ज़रूरत है जो हमारा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है वो बहुत स्लो है, उसको भी हमें थोड़ा सा अपग्रेड करना होगा, उसको हमें वापस से जीवित करना होगा। बहुत सारे क्रिमिनल केसेस आते हैं लेकिन उनकी सुनवाई जल्दी हो नहीं पाती है, तो इसके अंदर हम लोग को बदलाव करना होगा। इस कॉन्टेक्स्ट में कमेटी है मेनन एंड मलिमत कमेटी, इन्होंने यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें बता रखी हैं, इन्होंने रिकमेंडेशन दे रखा है कि आप लोग यहाँ पर एक फंड क्रिएट करो कि जो भी विक्टिम है, जो भी यहाँ पर एक तरीके से शिकार बनता है इस क्राइम का, तो उसको यहाँ पर एक कंपनसेशन दिया जा सके, प्लस एक सेपरेट अथॉरिटी बनाई जा सके नेशनल लेवल पर जो कि इन क्राइम से डील करे। तो अलग अलग यहाँ पर आप कह सकते हो ये सारी बातें दी बताई गई हैं इस कमेटी के थ्रू। तो यहाँ पर बेसिकली कहने का पर्पज़ है कि एक तरफ हम लोग पुलिस रिफॉर्म्स के ऊपर काम करें वो बात अलग है, आपको दूसरी तरफ क्राइम के ऊपर भी काम करना होगा। क्रिमिनल जो हमारा जस्टिस सिस्टम है उसको हम प्रॉपरली अच्छे से अपग्रेड कर पाएँ उसके ऊपर फोकस करना होगा। I hope आप लोगों को ये सारी बातें क्लियर हो चुकी हैं। तो पुलिस रिफॉर्म्स के बारे में जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी आप लोग देख पाओगे, हमने यहाँ पर सब कुछ डिस्कस कर लिया है कि यहाँ पर क्या news थी, प्लस उसके बाद यहाँ पर क्या क्या डिस्कशन हुआ, प्लस उसके बाद हम लोग क्या क्या चेंजेस ला सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट का क्या डिसीजन था, ये सारी बातें आपको क्लियर हो चुकी हैं, ठीक है। अब करना क्या है, फटाफट Video को लाइक करना है। हमने टारगेट रखा है टू के से लेकर टू पॉइंट फाइव के लाइक का, तो फटाफट यहाँ पर आपको ये टारगेट आज भी अचीव करवाना है, ठीक है। और Video को अच्छे से सुनते रहना। लास्ट में मैंने आप लोगों के लिए काफ़ी सारे क्वेश्चंस लगा रखे हैं और आपको ये शानदार सा पीडीएफ दिख रहा होगा, ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम से मिल जाता है, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हो, अपने प्रिंट आउट निकाल के रख सकते हो या फिर अपने पास डाउनलोड करके रख भी लोगे तो भी आपको ये काम देगा, ठीक है।
अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है पीएम पोषण स्कीम के बारे में। अगेन इस आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर टू पॉलिटी से रिलेट कर सकते हो और जीएस पेपर थ्री इकॉनमी या फिर हंगर से भी रिलेट कर सकते हो। तो यहाँ पर ये आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और जो भी हमारी स्कीम है, योजना है, मिशन है, इसके रिगार्डिंग हर साल एक ना एक क्वेश्चन आता रहता है। तो पहले इसका हम समझेंगे कॉन्टेक्स्ट क्या है कि न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि हाल ही में जो हमारी केंद्र सरकार है उन्होंने स्टेट गवर्नमेंट, हमारी राज्य सरकार और एक तरीके से हमारी एक तरीके से यूनियन जो टेरिटरी आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो यूनियन टेरिटरी हो चाहे स्टेट गवर्नमेंट हो, इन सभी से यहाँ पर रिक्वेस्ट करी हमारी केंद्र सरकार ने और बोला है कि आप लोग क्या करो, इस पीएम पोषण स्कीम के अंदर मिलेट्स का इंट्रोड्यूस कर लो। मिलेट्स क्या होती है मैं आपको अभी बताता हूँ। मिलेट्स जैसे कि जोअर, बाजरा, रागी होता है, इन सबको डाला जाए। पीएम पोषण स्कीम के अंदर क्या होता है, यहाँ पर खाना दिया जाता है बच्चों को, खासकर जो बच्चे स्कूल में पढ़ रहे हैं, ठीक है, उनको यहाँ पर फूड प्रोवाइड करवाया जाता है, एक अच्छा पोषण भरपूर खाना दिया जाता है, ठीक है। लेकिन अभी क्या है, इसके अंदर बोला गया मिलेट्स और ऐड कर दो। मिलेट्स क्या होता है मैंने आपको बताया, जोवर, बाजरी, बाजरा, रागी, अगर ये चीज़ें हम लोग ऐड कर देंगे तो इससे जो खाने हैं उस खाना है उसकी ताकत और ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएगी, बच्चों को और ज़्यादा अच्छा खाना मिलेगा। ये यहाँ पर फोकस किया गया है। मैं आपको समझाता हूँ, थोड़ा सा वेट करो, अभी आप लोगों को मैं डिटेल में क्लियर करवाऊंगा। अभी बस इतना बताया न्यूज़ क्या है। तो पहले तो हम समझते ही हैं कि हाँ, यहाँ पे बात की गई है पीएम पोषण स्कीम में मिलेट्स को ऐड किया जाए, बट मिलेट्स है क्या, मिलेट्स के बेनिफिट्स क्या होते हैं मैं आपको बताता हूँ। मिलेट्स या फिर इसको न्यूट्री सीरियल्स भी हम लोग बोलते हैं, ये जोवर, बाजरा, रागी ऐसी चीज़ें देखने को मिलती हैं, ठीक है। आपने डेफिनेटली इसके बारे में सुना होगा और देखा भी होगा, खाया भी होगा। इसके अंदर जो ये जोवर, बाजरा, रागी, इनके अंदर मिनरल्स भरपूर मात्रा में होते हैं और बी कॉम्प्लेक्स विटामिन्स भी देखने को मिलते हैं, प्रोटीन, एंटीऑक्सीडेंट, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर पाई जाती हैं। और ये जितने भी नाम मैंने लिए हैं ना, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट हैं हमारे लिए कि हम लोग उसको डेली बेसिस पर कंज्यूम करें, लेकिन बहुत सारे लोगों को मिल नहीं पाता है। तो क्या होगा, ये चीज़ें अब इस पीएम पोषण स्कीम के अंदर बच्चों को दी जाएगी। इससे क्या होगा, जो न्यूट्रिशन है, जो यहाँ पर पोषण है, ये बच्चों के अंदर जाएगा। बच्चों के अंदर ज़्यादातर प्रोटीन की कमी देखने को मिलेगी, एंटीऑक्सीडेंट जो कि आपके पूरे बॉडी को यहाँ पर प्रोटेक्ट कर रहे हैं फ्री रेडिकल से, तो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलती हैं। तो ये जो चीज़ें हैं ये आपके बॉडी के अंदर जाएंगी तो डेफिनेटली आपके जो बॉडी का न्यूट्रिशन स्टेटस है वो काफ़ी इंप्रूव होगा, और ख़ासकर बच्चों के ऊपर यहाँ पर फोकस किया जा रहा है, ठीक है। तो ये यहाँ पर बताया गया। साथ ही साथ आज के टाइम पर भारत पुश कर चुका है इस चीज़ को लेकर कि जो 2023 होगा, अभी 2022 चल रहा है, अब जो अगला साल होगा 2023, उसको हम लोग इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स के तौर पर हम लोग उसको ऑब्जर्व करने वाले हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। प्लस मिलेट के और भी बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट हो सकते हैं। मिलेट के और क्या क्या बेनिफिट हो सकते हैं, ये हर डिजीज़ के प्रोडक्ट, हर डिजीज़ के अगेंस्ट में प्रोटेक्शन देता है, मतलब कि जो हार्ट की डिजीज़ होती हैं, ठीक है, दिल की बीमारियाँ नहीं होंगी, ठीक है। प्लस जो आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल है उसको यहाँ पे लोअर करता है। देखो कोलेस्ट्रॉल जो होता है वो एक बैड कोलेस्ट्रॉल होता है और एक होता है गुड कोलेस्ट्रॉल, ठीक है, आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पर जैसे कि एग्स हो गए, अंडे हो गए, उसमें एक गुड कोलेस्ट्रॉल मिलता है। अब एक बैड कोलेस्ट्रॉल होता है वो बहुत ज़्यादा बुरा होता है, जैसे रिफाइंड ऑयल वगैरह, बहुत जो चिकनाई चीज़ें हैं वो कोलेस्ट्रॉल लेवल को बॉडी के अंदर इंक्रीज़ करती हैं।
तो जो मिलेट्स होता है अगर आप खा रहे हो तो इससे क्या होगा, वो जो बैड कोलेस्ट्रॉल है वो भी कम होगा, प्लस बॉडी को डिटॉक्सीफाई करेगा, बॉडी को अंदर से साफ करेगा, आपको जो टाइप टू डायबिटीज़ होती है उससे बचाएगा, ठीक है, ब्रेस्ट कैंसर से बचाएगा, और साथ ही साथ जो ब्लड प्रेशर होता है, ठीक है, वहाँ पर काफ़ी आपको इफेक्टिव देखने को मिलेगा, ये उसको काफ़ी तक कंट्रोल करके रखेगा। तो ये चीज़ें देखने को मिलती हैं। जो मिलेट्स है वो अलग अलग प्रकार के आपको देखने को मिल जाते हैं। तो मिलेट्स के क्या क्या बेनिफिट हो सकते हैं मैंने आप लोगों को बताया। तो अभी पीएम पोषण स्कीम के अंदर इस मिलेट को ही ऐड करने के बारे में चर्चा की जा रही है। हमारी केंद्र सरकार ने बोला है स्टेट से, यूनियन टेरिटरी से आप अपने क्या कर सको, अपने जो भी पीएम पोषण स्कीम है उसके अंदर मिलेट्स को इंट्रोड्यूस कर लो, ठीक है। इसकी पॉसिबिलिटी और ज़्यादा बढ़ सकती है। इससे हम लोग यहाँ पर काफ़ी कुछ अचीव कर सकते हैं, बच्चों को अच्छा यहाँ पर खिला सकते हैं। और एक बात आपको मैं पहले ही बता चुका हूँ कि हम लोग अगर आज इन्वेस्टमेंट करते हैं खासकर आज के बच्चों के ऊपर, तो डेफिनेटली कल वो हमें और ज़्यादा तगड़ा रिटर्न भी देने वाले हैं हमारे पूरे देश को, ठीक है। अब बात करते हैं पीएम पोषण स्कीम है क्या। तो सितंबर 2021 में हमारी यूनियन कैबिनेट ने प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण या फिर पीएम पोषण स्कीम को अप्रूव किया था, ये आपको ध्यान रखना है। तो मतलब 2021 में इसको अप्रूव किया गया। इस स्कीम के अंदर क्या बोला गया था, हम लोग गरम-गरम खाना प्रोवाइड करवाएंगे सरकारी स्कूल के अंदर। ये जो स्कीम है इसने पहले वाली स्कीम को रिप्लेस कर दिया है। अब कौन सी स्कीम को रिप्लेस किया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जो हमारी मिड डे मील प्रोग्राम था उसको रिप्लेस किया है इस पीएम पोषण ने, और इसको हम लोगों ने लॉन्च किया है पाँच साल के लिए, 2021-22 से 2025-26 तक हम लोग पैसा खर्चेंगे खूब। यहाँ पर बहुत सारा पैसा खर्चने वाले हैं हम लोग। और बताया गया कि आखिरकार इस पीएम पोषण स्कीम के फीचर्स क्या हैं। देखो फीचर क्या देखने को मिलेंगे, सबसे बड़ा फीचर है जो बच्चे हैं स्कूल के, खासकर जो वन टू फाइव मतलब कि प्राइमरी क्लास के बच्चे देखने को मिलेंगे, उसके बाद अपर प्राइमरी सिक्स टू एट के देखने को मिलेंगे, इन सभी को एक अच्छा खाना दिया जाएगा। लगभग यहाँ पर 100 ग्राम्स और 150 grams of food grains provide करवाए जाएंगे इनको। साथ ही साथ यहाँ पे बोला गया जो बाल वाटिका के बच्चे होते हैं, जो तीन से पाँच साल के बच्चे हैं जो कि यहाँ पर छोटी पढ़ाई कर रहे हैं, उन सबको भी यहाँ पर इस स्कीम के अंदर कवर किया गया। तो एग्जैक्टली जैसे कि हमारा मिड डे मील प्रोग्राम चलता था, बच्चों को स्कूल में खाना प्रोवाइड करवाया जाता था, अब उसको यहाँ पर पीएम पोषण स्कीम ने रिप्लेस कर दिया है। पीएम पोषण स्कीम यहाँ पर ये एक तरीके से अच्छा खाना प्रोवाइड करवाएगी बच्चों को, इसके ऊपर ये फोकस रखती है, ठीक है। यहाँ पर एक सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन दिया जाएगा, जिसमें मैंने आपको बताया बच्चों को काफ़ी अच्छा खाना मिलेगा। और ये स्कीम का मेन फोकस रहने वाला है एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स के ऊपर, ऐसे डिस्ट्रिक्ट जो कि कहाँ जहाँ पर सबसे ज़्यादा आपको गरीबी देखने को मिलेगी, ठीक है, जहाँ पर एनीमिया बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। एनीमिया अपने आप में एक बहुत बड़ी बीमारी देखती है। आ, इसमें क्या होता है, जो एक तरीके से ब्लड का लेवल होता है बहुत कम हो जाता है, आपको मैंने आपको बता रखा है। आयरन की डेफिशिएंसी देखने को मिलती है, बहुत सारे विटामिन्स की कमी हो जाती है। तो ये ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ पर बच्चे इस प्रॉब्लम से सफ़र कर रहे हैं, तो उनको एक अच्छा खाना देंगे जिससे कि यहाँ पर ये सारी बीमारियाँ भी दूर होती हुई नज़र आएंगी, आप लोग को ध्यान रखना है। तो अब यहाँ पर साथ ही साथ ये भी बोला गया जो भी हमारी राज्य सरकार है वो डिसाइड कर सकती है उसको जो भी ऐड करना है अपने स्कीम के अंदर, चाहे वो मिल्क हुआ, दूध हुआ, अंडे हुए, जो भी यहाँ पर उसको अपनी स्कीम के अंदर ऐड करना है वो ऐड कर सकती है, यहाँ पे बताया गया। जो भी रिस्ट्रिक्शंस थी वो सब यहाँ पर हटा दी गई हैं।
क्लियर हुआ? उसके बाद आ, हम लोग देख पाते हैं पीएम पोषण स्कीम के हम लोग फीचर्स के बारे में बात करें। यहाँ पे क्या क्या फीचर्स है, सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन मिल रहा है, छोटे छोटे बच्चों को कवर किया जा रहा है। साथ ही साथ यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट है तिथि भोजन कॉन्सेप्ट। तिथि भोजन कॉन्सेप्ट का मतलब है कि जो बच्चे हैं जिनको यहाँ पर स्कूल्स में खाना प्रोवाइड करवा रहे हैं, इसी में जब जब कोई स्पेशल ओकेजन होगा, मान लो कोई त्यौहार है, ठीक है, या फिर कोई बड़ा अवसर है, तो उस अवसर पर बहुत अच्छा खाना मिले करेगा, ठीक है, एक अच्छा स्पेशल फूड प्रोवाइड करवाया जाएगा बच्चों को। साथ ही साथ इस स्कीम के अंदर डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र का सिस्टम देखने को मिलेगा, जो हमारी केंद्र सरकार है, इन्होंने यहाँ पर बोला है स्टेट से, यूनियन टेरिटरी से कि आप लोग डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र सिस्टम भी रखो। बहुत सारे जो लोग हैं जो कि हेल्प कर रहे हैं इस स्कीम के अंदर में, बहुत सारे लोग जो कि खाना बना रहे हैं, ठीक है, उन सबको भी कंपनसेशन वगैरह देना चाहिए, उन सबको भी यहाँ पर हेल्प मिलनी चाहिए, ठीक है। साथ ही साथ इस स्कीम के अंदर बोला गया एक न्यूट्रिशन एक्सपर्ट होगा, न्यूट्रिशन एक्सपर्ट को हर स्कूल के अंदर अपॉइंट करेंगे जो कि पूरे जिम्मेदारी रहेगा, और साथ ही साथ यहाँ पर एक न्यूट्रिशन भरपूर खाना तय करेगा बच्चों के लिए कि बच्चों को एक अच्छा खाना मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। उसके बाद सोशल ऑडिट होगा इस स्कीम का। सोशल ऑडिट का मतलब है यहाँ पर हर एक स्कूल के लिए आप कह सकते हो स्टडी किया जाएगा कि स्कीम का इम्प्लीमेंटेशन कैसे हो रहा है, कैसे स्कीम को लागू किया जा रहा है, अगर कोई कमी है तो उसको यहाँ पर पूर्ति की जाएगी। तो ये सारी चीज़ें हैं पीएम पोषण स्कीम के अंदर, इसके बारे में ज़रूर ध्यान रखना। अब यहाँ पर अगला पॉइंट है कि आखिरकार ज़रूरत क्या है मिलेट्स को इंट्रोड्यूस करने की। पीएम पोषण स्कीम अच्छी खासी चल रही थी, दाल चावल मिल रहा था तो सही तो था, तो अब हम मिलेट्स को क्यों ऐड करना चाहते हैं? देखो मिलेट्स को ऐड इसलिए करना चाहता है क्योंकि मिलेट्स की न्यूट्रिशनल पावर अपने आप में बहुत ज़्यादा है। जैसे मैंने आपको बताया काफ़ी सारी बीमारियों को यह मिलेट दूर कर सकता है, ठीक है। क्यों और उसके बाद हमें ज़रूरत इसलिए भी है क्योंकि हमारे कंट्री के अंदर बात करें तो माल न्यूट्रिशन और एनीमिया ये बच्चों के अंदर बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। माल न्यूट्रिशन मतलब कुपोषण, कुपोषण मतलब यहाँ पर बच्चों को एक अच्छा खाना नहीं मिल रहा। एक सर्वे हुआ था नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5, यहाँ पे बताया कि इंडिया के अंदर आपको स्टंटिंग बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी और ऐसी ऐसी प्रॉब्लम्स हैं स्टंटिंग के साथ साथ और भी प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है जहाँ पे बताया जाता है कि बच्चों की उम्र के हिसाब से हाइट बहुत कम है या उम्र के हिसाब से हाइट वेट दोनों बहुत कम है, तो ये चीज़ें काफ़ी ज़्यादा हैं। तो अब हम लोग इन्हीं चीज़ों को देखते हुए ये मिलेट्स प्रोवाइड करवा रहे हैं ताकि बच्चों को एक अच्छा खाना मिले, जो अंडर वेट वगैरह बच्चे हैं, ठीक है, वो सब यहाँ पर अपनी हेल्थ को थोड़ा सा इंप्रूव कर पाएँ। उसके बाद एक और बहुत बुरा, बहुत बड़ा रीज़न ये देखने को मिलेगा कि अगर हम ग्लोबल न्यूट्रिशन रिपोर्ट 2021 वाली देखते हैं तो इस रिपोर्ट के अंदर भारत की रैंक ज़्यादा अच्छी नहीं है। भारत ने एनीमिया के अंदर तो बिल्कुल प्रोग्रेस नहीं किया, एनीमिया भारत के अंदर अभी भी ऐसा है। हम लोगों के यहाँ पर जो भी यहाँ पर आप कह सकते हो बहुत सारे लोग हैं वो एनीमिया से सफ़र कर रहे हैं। एनीमिया से सफ़र करने का मतलब है कि आप कह सकते हो आयरन डेफिशिएंसी है, बहुत सारे विटामिन्स मिनरल्स उनको नहीं मिल पा रहे हैं, तो ये प्रॉब्लम अपने आप में बहुत ज़्यादा है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मिलेट को इंट्रोड्यूस करना चाहिए, ऐसा हमें बताया गया। फिर उसके बाद ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स की बात करोगे तो ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स के अंदर भी भारत की रैंक ज़्यादा बेहतर नहीं है।
इंडिया की रैंक 174 कंट्रीज़ में से 116 यानी 116 नंबर पर देखने को मिलेगी, ठीक है। ह्यूमन कैपिटल क्या होता है बेसिकली, यहाँ पर नॉलेज, स्किल्स, हेल्थ, ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पर हमारी ज़्यादा अच्छी रैंक है नहीं, ठीक है। यहाँ पे बताया गया, तो इसकी वजह से भी हम लोग को आवश्यकता है कि हम लोग एक अच्छा खाना दे सकें बच्चों को और उनकी हेल्थ को इम्प्रूव कर सकें, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है। अब हम लोग हेल्थ के लिए प्लस खाना प्रोवाइड करवाने के लिए और भी बहुत सारी इनिशिएटिव्स हमारी सरकार चलाती है, वो कौन-कौन से हैं? एक है एनीमिया मुक्त भारत अभियान, दूसरा है नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013, तीसरा है प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, उसके बाद अगला आपको देखने को मिलेगा पोषण अभियान। और बाकी मैंने आप लोगों को अभी यहाँ पर और भी चीज़ें बता दी हैं, ठीक है। पीएम पोषण स्कीम के बारे में मैंने आप लोगों को बता दिया है। आई होप आप लोगों को सारी बातें अच्छे से क्लियर हो चुकी हैं। नाउ आते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस आर्टिकल को आप लोग सिंपली रिलेट कर सकते हो GS paper three economy sorry environment से, ठीक है। इस प्रकार के क्वेश्चन काफ़ी सारे आते हैं हर साल। तो कोवाला एक एंडेंजर्ड स्पीशी बन चुका है, ऐसे यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया के अंदर बताया गया। तो हाल ही में ऑस्ट्रेलिया ने कोवाला को क्लासीफाई किया गया एक एंडेंजर्ड स्पीशी, मतलब कि काफ़ी खतरे में इसको नहीं बचाया गया तो ये प्रजाति हो जाएगी ख़त्म। कोवाला कुछ इस प्रकार से दिखाई पड़ता है, जैसा कि आप लोगों ने यहाँ पर इस पिक्चर में इसको देखा है, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख पाओगे, ये पिक्चर मैंने लगा रखी है, ये कोवाला ऐसा दिखता है। नाउ अब यहाँ पर कोवाला को एक एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर क्यों रखा गया? देखो ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो कोवाला की पॉपुलेशन है वो लगातार कम हो रही है। पिछले 20 सालों से अगर हम बात करें, नंबर ऑफ कोवाला लगातार कम हुए हैं, डिक्लाइन हुए हैं। और भारत के अंदर भी आप देख पाओगे लगातार कोवाला की पॉपुलेशन काफ़ी कम हुई है, ठीक है। 2012 में ही कोआला वल्नरेबल सेक्शन के अंदर था, अब तो एंडेंजर्ड कैटेगरी में डाल दिया कि भाई बिल्कुल खतरनाक है, अगर यहाँ पर यहाँ पे इसकी जनसंख्या नहीं बचाई गई ना तो ये प्रजाति विलुप्त हो जाएगी, खत्म हो जाएगी, पता नहीं चलेगा कि हाँ एक ज़माने में कोआला भी हुआ करता था। तो अपने आप एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, तो आपको ध्यान रखना है। 2019 में ऑस्ट्रेलिया में एक बहुत तगड़ी आग लगी थी जिसको कभी भी कोई भुला नहीं सकता, ठीक है। आपको याद होगा अगर आप लोग Current Affairs से वाकिफ हो कि ऑस्ट्रेलिया के अंदर कितनी तगड़ी आग लगी थी, ठीक है। उसको हम लोग ब्लैक समर के नाम से जानते हैं। और उसी आग के अंदर क्या हुआ था, लगभग साठ हज़ार कोआला के ऊपर काफ़ी बुरा इम्पैक्ट पड़ा था, ठीक है। तो यही बताया गया कि आज के टाइम पर जो ऑस्ट्रेलिया के अंदर सबसे ज़्यादा कोआला पाए जाते हैं, अब आग लगने की वजह से काफ़ी सारे कोआला इम्पैक्ट हुए, उनको प्रॉपर प्रोडक्शन नहीं मिल पा रहा है और इसी वजह से यहाँ पर उनकी जनसंख्या लगातार ख़त्म होती हुई नजर आ रही है। और अब यहाँ पर इसको एंडेंजर्ड कैटेगरी में ऑस्ट्रेलिया ने डाल दिया है कि भाई अगर अभी भी नहीं बचाया तो यहाँ पर बिल्कुल विलुप्त हो जाएंगे। तो इसके ऊपर ध्यान देने की काफ़ी आवश्यकता है। तो कोआला के बारे में जान लेता है क्योंकि साइंटिफिक नेम बहुत इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछ लिया जाता है। देखो साइंटिफिक नेम और साथ ही साथ आईयूसीएन स्टेटस ज़रूर याद रख लिया करो किसी भी जानवर का, क्योंकि ये पूछे जाते हैं। आपको पता होगा मैंने काफ़ी सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का एग्जाम्पल मैंने आप लोग को दे रखा है, ठीक है। जो कोआला का साइंटिफिक नेम है वो है पैस्कोलैरेक्टोस सेनेरस करके यहाँ पर ये नाम देखने को मिलेगा। और साथ ही साथ यहाँ पर बताया गया कि इसकी ज़्यादातर जनसंख्या आपको ऑस्ट्रेलिया के अंदर देखने को मिलेगी, फिर उसके बाद कुछ जनसंख्या आपको साउथ अमेरिका में भी देखने को मिल जाती है। कहाँ पे पाए जाते हैं? तो अगेन ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं। खासकर इनकी जो जगह है वो ओपन यूकेलिप्ट वुडलैंड वाले एरिया हैं जहाँ पर ये पाया जाता है, तो आप लोग इसके बारे में भी ध्यान ज़रूर ध्यान रख सकते हो। ये ऑस्ट्रेलिया के एंडेमिक है, मतलब कि सिर्फ और सिर्फ ऑस्ट्रेलिया में ज़्यादातर ये देखने को मिलते हैं। कोआला 18 घंटे सोता है एक दिन में, बहुत बढ़िया, ठीक है। 18 घंटे सोता है यहाँ पर कोआला एक दिन के अंदर, मतलब 18 घंटे सो सकता है एक दिन में, ठीक है। तो उसके बाद साथ ही साथ आईयूसीएन स्टेटस के बारे में बात करें तो आईयूसीएन स्टेटस में वल्नरेबल कैटेगरी के अंदर आता है, ये आपको ध्यान रखना है क्योंकि आईयूसीएन स्टेटस पूछ लिया जाता है बहुत सारे जानवरों का जो भी चर्चा में होते हैं, मतलब खतरे में है। उसके बाद थ्रेट्स के बारे में बात करें तो इसको सबसे बड़ी थ्रेट क्या है, वो है हैबिटेट डिस्ट्रक्शन। जहाँ पे रहता है वहाँ पर काफ़ी डिस्ट्रक्शन चल रहा है, पेड़ों की कटाई हो रही है, जंगली कटाई हो रही है। और दूसरा सबसे बड़ी प्रॉब्लम है क्लाइमेट चेंज की, लगातार गर्मी बढ़ रही है, पोल्यूशन इंक्रीज हो रहा है, इसकी वजह से भी काफ़ी प्रॉब्लम्स ये फेस कर रहे हैं। मैंने आपको बताया ये इसके और साथ ही साथ यहाँ पर जो वेदर कंडीशन है वो भी काफ़ी बुरा हो रहा है, काफ़ी जगह पर सूखा पड़ चुका है, काफ़ी जगह पर टेम्परेचर काफ़ी इंक्रीज़ हो चुका है। तो ये सारी चीज़ों की वजह से काफ़ी बड़ा थ्रेट इनको पहुँच चुका है, काफ़ी मतलब परेशानी फेस कर रहे हैं ये कोआला। क्लियर हुआ? नाउ आते हैं अगले आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल बहुत ज़बरदस्त होने वाला है। यहाँ पे बात करेंगे महाराजा सूरजमल के बारे में। तो ये आर्टिकल चर्चा में है, इस आर्टिकल को आप लोग रिलेट कर सकते हो जीएस पेपर सॉरी वन से। जीएस पेपर वन के अंदर हमारा एक हिस्ट्री का टॉपिक देखने को मिलेगा। तो चर्चा में क्यों है ये? तो क्या हुआ है कि हाल ही में हमारे प्राइम मिनिस्टर ने ट्रिब्यूट पे किया है, यहाँ पे एक श्रद्धांजलि दी है महाराजा सूरजमल को। क्यों? क्योंकि महाराजा सूरजमल की अभी जयंती को सेलिब्रेट किया गया है, तो इसी अवसर पर यहाँ पर श्रद्धांजलि दी गई। महाराजा सूरजमल आप देख पाओगे कुछ प्रकार से दिखाई पड़ते हैं, इनकी पिक्चर्स यहाँ पर गूगल पर यही अवेलेबल हैं, जिसके बेसिस पर हम लोगों ने आज का थंबनेल भी बना रखा है। तो क्वेश्चन ये है, महाराजा सूरजमल कौन थे? देखो महाराजा सूरजमल ने यहाँ पर रूल किया था अट्ठारहवें सेंचुरी के अंदर, ठीक है। ये एक सन थे जाट चीफतन बदन सिंह के, तो आपको ध्यान रखना है। साथ ही साथ एक ग्रेट लीडर थे, ग्रेट फाइटर थे, ग्रेट डिप्लोमेट थे और ग्रेट स्टेट्समैन भी थे। इनको Plato of the Jat people भी बोला जाता है। एक मॉडर्न राइटर के थ्रू यहाँ पर बोला जाता है कि हाँ ये प्लेटो ऑफ जट पीपल कहलाते हैं। इनका पॉलिटिकल सेंस ऐसा था, इनका बुद्धिमानी इतनी थी, मतलब इनका विजन काफ़ी क्लियर था, ठीक है। साथ ही साथ इन्होंने बहुत ज़्यादा फोकस किया हिंदू मुस्लिम्स को एक करने के ऊपर, ठीक है, इनको यूनाइट करने के ऊपर, इनको साथ में रहने के ऊपर काफ़ी हद तक फोकस किया। साथ ही साथ जो भी हमारे पुराने मॉन्यूमेंट्स थे जो कि अलग-अलग राजाओं के थ्रू बनाए गए थे, उन मॉन्यूमेंट्स की टेक केयर के ऊपर भी बहुत ज़बरदस्त तरीके से इन्होंने ध्यान रखा, ठीक है। और बिलीव करते थे ह्यूमैनिटी के अंदर, ठीक है, मतलब ह्यूमैनिटी में बिलीव करते थे और बोलते थे कि भाई ह्यूमैनिटी ही यहाँ पर इकलौता रिलीजन है किसी भी मानव का। साथ साथ इंडिया एज वन नेशन के ऊपर इन्होंने फोकस किया कि इंडिया एक नहीं एक ही नेशन है और हिंदू मुस्लिम को यूनाइट करने के ऊपर यहाँ पर फोकस किया है महाराजा सूरजमल ने। महाराजा सूरजमल को बोला जाता है कि यहाँ पर ये बोला जाता है कि देखो जो फार्मर्स हैं, फार्मर्स के प्रति यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा रिस्पेक्ट ये करते थे, साथ ही साथ यहाँ पर फार्मर्स की प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई करते थे, देन उसके बाद कुछ बदलाव ये लेकर आए और उन प्रॉब्लम्स को किसान भाइयों की ये रिजॉल्व कर पाए। तो महाराजा सूरजमल काफ़ी हद तक फेवर में रहे फार्मर्स के, आपको ध्यान रखना है। प्लस उसके बाद कुछ अलग अलग इंस्टीट्यूशंस बनकर आए इन्हीं के नाम पर, जैसे Maharaja Surajmal institute of technology, Maharaja Surajmal bridge university Bharatpur, तो इनके नाम पे काफ़ी सारे इंस्टीट्यूट्स वगैरह भी बनाए गए हैं। साथ ही साथ यहाँ पे बोला जाता है कि जो ये महाराजा हैं इनकी डेथ हुई थी एक बैटल के अंदर दिसंबर 1763 में। अब यहाँ पर आप कह सकते हो कि एक चीज़ और बताई गई है, वो चीज़ ये है कि महाराजा सूरजमल और थर्ड बैटल ऑफ पानीपत का भी एक रिलेशन है। वो रिलेशन क्या मैं आप लोगों को बताता हूँ। जो थर्ड बैटल ऑफ पानीपत है ये लड़ा गया था मराठास के बीच में, आपको ध्यान रखना है किन किन के बीच में, एक तरफ मराठा थे, दूसरी तरफ जो यहाँ पर अफगान जनरल थे अहमद शाह अब्दाली, इनके बहुत सारे आर्मी पर्सन्स थे। तो एक तरफ मराठा, दूसरी तरफ अफगान आर्मी, इन दोनों के बीच में ये थर्ड बैटल ऑफ पानीपत लड़ी थी 1761 के अंदर। इस बैटल को लड़ा गया था दिल्ली से 90 किलोमीटर दूर नॉर्थ साइड में, और ये बैटल जीत ली थी अफगानियों ने, आपको ध्यान रखना है। लगभग यहाँ पे जो मराठा है चालीस हज़ार मराठा की यहाँ पे मृत्यु हुई थी इस पूरे के पूरे बैटल के अंदर। महाराजा सूरजमल ने एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था इस पूरे बैटल में, आपको ध्यान रखना है। हालांकि मराठा ने बहुत इंपॉर्टेंट प्लेस अपनी यहाँ पर खो दी थी इस बैटल के बाद में, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। तो एक छोटा सा ओवरव्यू है, जब आप लोग हिस्ट्री पढ़ोगे तो ये सारी बातें आप लोगों को वहाँ पर पढ़ने को मिलेगी। बट यहाँ पे महाराजा सूरजमल चर्चा में थे तो इनके बारे में ज़रूर ध्यान रखना, ठीक है। मैंने जो भी इंपॉर्टेंट बातें हैं इनके बारे में वो आप लोग को प्रोवाइड करवा दी हैं। कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप लोग डेफिनेटली सॉल्व कर पाओगे। इस प्रकार के क्वेश्चन वन डे एग्जामिनेशन में बन जाते हैं। अगला आर्टिकल बहुत ज़बरदस्त होने वाला है, collegium system for the appointment of जजेस को लेकर है। तो इस आर्टिकल को आप लोग सिंपली रिलेट कर सकते हो जीएस पेपर टू पॉलिटी से। डिस्कस करेंगे कैसे जजेस को अपॉइंट किया जाता है। जजेस को अपॉइंट करने के लिए कॉलेजियम सिस्टम को बना रखा है। वो कॉलेजियम सिस्टम क्या होता है हम लोग उसको समझने वाले हैं। इसका कॉन्टेक्स्ट समझते हैं आखिरकार चर्चा में क्यों है, क्योंकि हाल ही में सुप्रीम कोर्ट का जो कॉलेजियम सिस्टम है इन्होंने एक रिकमेंडेशन दिया है। ये बोला है जो जस्टिस मुनीश्वर नाथ भंडारी हैं इनको chief justice of Madras high court बना देना चाहिए, इनको लेकर एक रिकमेंडेशन दिया गया। तो हम डिस्कस करेंगे आखिरकार कैसे जज का अपॉइंटमेंट होता है, क्योंकि जब भी आप लोग लक्ष्मीकांत की बुक पढ़ोगे ना तो उस बुक के अंदर ये कॉलेजियम सिस्टम के ऊपर पूरा का पूरा एक चैप्टर आपको देखने को मिलेगा, पूरा टॉपिक देखने को मिलेगा। तो बहुत ज़बरदस्त टॉपिक होने वाला है, पूरा टॉपिक मैं आपको यहाँ पर समझा दूंगा। तो कॉलेजियम सिस्टम कैसे बना था, इसका इवोल्यूशन कैसे हुआ था, पहले हम इसको समझेंगे। इवोल्यूशन होना जो इसका स्टार्ट हुआ था वो 1981 में स्टार्ट हुआ था। देखो 1981 में जजेस को कैसे चूज़ किया जाता था, तो उसके पीछे सिर्फ और सिर्फ एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हुआ करता। आपको पता है सुप्रीम कोर्ट में हमारे एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं, तो यही यहाँ पर रिकमेंडेशन देते थे, यही बोलते थे कि हाँ भाई इस जज को अपॉइंट कर लेना चाहिए। तो ये प्रोसेस लंबे समय तक ऐसे चलता रहा। तो 1981 से बाद में समय आता है 1993 का।
सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा कि अब हम लोग एक कॉलेजियम सिस्टम को लेकर आएंगे। तो एग्जैक्टली आप कह सकते हो कॉलेजियम सिस्टम का जो इंट्रोडक्शन है वो सेकंड जज केस के थ्रू हुआ था 1993 में। तो यहाँ पर बोला गया देखो एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया तो रहेंगे, इनके साथ दो सीनियर जज रहेंगे सुप्रीम कोर्ट के, तो टोटल कितने लोग हो गए, ये तीन लोग हो गए। तो बताया उस समय कि अब ये तीनों मिलकर आपस में डिस्कशन कर कर, कंसल्ट कर कर किसी भी व्यक्ति को अपॉइंट करेंगे एज अ सुप्रीम कोर्ट का जज। तो सुप्रीम कोर्ट के जज को अपॉइंट करने के लिए यहाँ पर तीन लोगों का एक कॉलेजियम सिस्टम बना दिया गया। लेकिन 1993 में इसको बनाया था तब भी बात नहीं बनी, कहानी आगे बढ़ती रही और 1998 के अंदर फाइनली एक केस होता है थर्ड जज केस। इसमें क्या होता है, यहाँ पर एक पूरा कॉलेजियम सिस्टम प्रॉपर बनता है। अब यहाँ पर टोटल पांच मेंबर की बॉडी बना दी जाती है, मतलब पांच मेंबर का एक कॉलेजियम सिस्टम को बनाया जाता है। इस कॉलेजियम सिस्टम में एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं और चार सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जजेस होते हैं। तो ये टोटल पांच हैं। तो आज के टाइम पर भी अगर हम बात करें सुप्रीम कोर्ट के अंदर कैसे जज अपॉइंट हो रहे हैं, उन जज को अपॉइंट करने के लिए पीछे कॉलेजियम सिस्टम वर्क करता है। इसके अंदर टोटल पाँच मेंबर हैं, एक सुप्रीम कोर्ट के साथ सी मतलब एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है और चार सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जजेस हैं। तो ये पाँच लोग मिलकर यहाँ पर किसी भी जज को चूज करते हैं, इसी को हम लोग कॉलेजियम सिस्टम बोलते हैं। दूसरा क्वेश्चन आता है कि आखिरकार कॉलेजियम सिस्टम को हेड कौन करता है, इसको कोई चलाने वाला व्यक्ति भी तो होगा, बिल्कुल। तो सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम सिस्टम को हेड किया जाता है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के थ्रू, आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर चार और सीनियर मोस्ट जजेस होते हैं, मैंने आपको ये भी बता दिया। और जैसे सुप्रीम कोर्ट का कॉलेजियम होता है उसी प्रकार से हाई कोर्ट का कॉलेजियम होता है। तो सुप्रीम कोर्ट का कॉलेजियम तो chief justice of India lead करते हैं, लेकिन हाई कोर्ट का कॉलेजियम जो चीफ जस्टिस होता है हाई कोर्ट का वो यहाँ पर लीड करता है। प्लस और भी चार जजेस देखने को मिलते हैं उस कोर्ट के, वो सब यहाँ पर हाई कोर्ट के अंदर एक कॉलेजियम बनाते हैं। तो जैसे सुप्रीम कोर्ट का कॉलेजियम है उसी प्रकार से आपको हाई कोर्ट का कॉलेजियम देखने को मिलेगा। दूसरा क्वेश्चन आप लोगों के दिमाग में आ रहा होगा कि हाँ जजेस को अपॉइंट करने के लिए कॉलेजियम सिस्टम काम करता है, हमें पता चल गया, लेकिन ये बताओ कि इस पूरे कॉलेजियम सिस्टम को chief justice of India head कर रहा है, तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को कौन अपॉइंट करता है? तो मैं आपको ये भी बता देता हूँ, ये आपके सिलेबस के अंदर मेंशनड है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को अपॉइंट करते हैं हमारे प्रेसिडेंट। तो president of India chief justice of India के साथ साथ अदर सुप्रीम कोर्ट के जजेस को अपॉइंट करते हैं, ये आप लोग को ध्यान रखना है। और जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया पुराने वाले हैं, जैसे कि आज के टाइम पर एन वी रमन साहब हैं, ठीक है, अब इनसे पहले वाले चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे, जब ये जा रहे थे तो इन्होंने भी रिकमेंडेशन दिया होगा कि हाँ एन वी रमन साहब को चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनना चाहिए। साथ ही साथ एक चीज़ और देखी जाती है, वो है सीनियरिटी, कि यहाँ पर कौन सा जो जज है जिसकी यहाँ पर एक्सपीरियंस बेस्ड सीनियरिटी सबसे ज़्यादा है, तो उसको बाद में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनाया जाता है। तो ये सारी क्वालिटीज़ अगर जिसके अंदर होंगी वो एलिजिबल हो पाएगा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के लिए। फिर लास्ट में जो हमारे प्रेसिडेंट होते हैं वो यहाँ पर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को अपॉइंट कर लेते हैं।
क्लियर हुआ? उसी प्रकार से सुप्रीम कोर्ट के जजेस अपॉइंट होते हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के जजेस में कॉलेजियम सिस्टम वर्क करता है, मैंने आप लोगों को बता दिया। होता क्या है, यहाँ पर एक सीजेआई हैं और चार हमारे सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं। तो ये लोग मिलकर यहाँ पर एक प्रपोजल रखते हैं, आपस में बातचीत करते हैं और यहाँ पर अगर किसी को मेंबर को अपॉइंट करना होता है तो उस मेंबर को अपॉइंट किया जाता है। अपॉइंट करने के बाद यहाँ पर आप कह सकते हो ये रिकमेंडेशन लॉ मिनिस्टर तक पहुँचता है। लॉ मिनिस्टर आगे बोलता है प्राइम मिनिस्टर को, फिर प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट को एडवाइस देते हैं, फिर प्रेसिडेंट साइन करके उस जज को अपॉइंट कर देते हैं एज अ सुप्रीम कोर्ट का जज। तो ये हमारा कॉलेजियम सिस्टम कुछ इस प्रकार से वर्क करता है। ऐसे ही यहाँ पर आपको हाई कोर्ट का कॉलेजियम सिस्टम वर्क करता हुआ नजर आएगा, जो कि मैंने आप लोगों को बताया, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम देखने को मिलती है। देखो कॉलेजियम सिस्टम की ना काफ़ी निंदा भी होती है। अब निंदा क्यों होती है? बोला जाता है इसके अंदर ओपेकनेस है, लैक ऑफ ट्रांसपेरेंसी है। मतलब क्या है? मतलब यहाँ पर आ, कि जो ट्रांसपेरेंसी उसकी काफ़ी कमी है, मतलब हमारे पास चीज़ें पता नहीं चलती है, आपस में जजेस हैं, आपस में डिसाइड करके किसी ना किसी को अपॉइंट कर लेते हैं, हमारे पास कोई इन्फॉर्मेशन आती नहीं है। या फिर दूसरी चीज़ यहाँ पर नेपोटिज्म देखने को मिलता है। नेपोटिज्म मतलब जिसको ये चाहते हैं आगे निकालना उसी को निकालते हैं, अदरवाइज जिसको नहीं चाहते वो आगे नहीं आ पाता। या फिर अपने कोई रिलेशन में अपने कोई रिलेटिव्स हैं उनको ही आगे जजेस बनाते रहेंगे, उनको आगे प्रमोट करते रहेंगे, अदरवाइज दूसरे को आगे बढ़ने देते नहीं हैं। तो ये कहीं ना कहीं इन दोनों चीज़ों की वजह से इस कॉलेजियम सिस्टम की काफ़ी ज़्यादा निंदा भी होती है। I hope आप लोगों को ये भी काफ़ी अच्छे से क्लियर हो चुका है, ठीक है। तो ये आज के कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स थे। नाउ अब हम लोग क्वेश्चंस को देखेंगे। अगर आप लोगों ने वीडियो को अच्छे से सुन लिया है देन उसके बाद आप लोग इन क्वेश्चंस को डेफिनेटली सॉल्व कर पाओगे। पहला क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया है, पुलिस जो है वो कौन से लिस्ट के अंदर आता है? शेड्यूल सेवन के अंदर तीन लिस्ट मैंने आपको बताया, स्टेट लिस्ट, कंकरेंट लिस्ट और यूनियन लिस्ट। तो इन तीनों लिस्ट में से कौन से लिस्ट के अंदर पुलिस आता है? अगला क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया, जो पीएम पोषण स्कीम है इसने एक नेशनल प्रोग्राम को रिप्लेस किया है, उस प्रोग्राम का नाम बताना है। अभी मैंने काफ़ी देर से पहले बताया था आपको। अगला क्वेश्चन, कोआला जो है इसका साइंटिफिक नेम क्या है? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, अभी हमने डिस्कस किया। देन कोआला का आईयूसीएन स्टेटस क्या है, आप लोग को ये भी बताना है। अगला क्वेश्चन, जो थर्ड बैटल ऑफ पानीपत है ये लड़ी गई थी, एक तरफ तो थे जो अफगानी आर्मी थी वो, दूसरी तरफ यहाँ पर कौन थे तो उनका नाम बताना है। लास्ट क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया, सुप्रीम कोर्ट का जो कॉलेजियम सिस्टम है इसको हेड कौन करता है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर उनका नाम बता सकते हो। काफ़ी आसान से क्वेश्चन है, डेफिनेटली यहाँ पर इनको सॉल्व कर पाओगे। इन सभी के आंसर्स मैंने आप लोगों को नीचे प्रोवाइड करवा दिए हैं, चाहो तो आप लोग यहाँ से देख सकते हो, बट खुद सॉल्व करोगे तो ज़्यादा बेहतर रहने वाला है। तो एक फटाफट ओवरव्यू लेते हैं हम लोग क्या क्या हम लोगों ने डिस्कशन किया है आज। तो सबसे पहले हम लोगों ने पार्लियामेंट्री पैनल रिपोर्ट के बारे में जाना कि पुलिस रिफॉर्म्स को लेकर एक रिपोर्ट लेकर आई गई, जहां पर पुलिस रिफॉर्म्स को ले आने के बारे में चर्चा की गई है, पुलिस के अंदर बदलाव करने के बारे में चर्चा की गई है। बोला गया कि वीमेन को एक रिप्रेजेंटेशन मिलना चाहिए। प्लस हम लोग जो पुलिस के स्ट्रेस वगैरह है उसको मेंटेन करेंगे। सारे फीचर्स मैंने आप लोगों को बताए। फिर उसके बाद हमने डिस्कस किया पुलिस रिफॉर्म का मतलब क्या होता है। बहुत सारे केस हुए, कमेटी बनी पुलिस रिफॉर्म्स लाने के लिए। पुलिस रिफॉर्म्स हम लोग कैसे लेकर आ सकते हैं। एक केस है प्रकाश सिंह केस 2006 का, ये मैंने केस बताया। सुप्रीम कोर्ट के क्या यहाँ पर जजमेंट थे, सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर क्या क्या सोल्यूशन दिया है कि हम लोग पुलिस के अंदर कैसे बदलाव कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें मैंने अभी आप लोगों को बताई हैं। अगले पॉइंट के अंदर हम लोगों ने अगले टॉपिक में हम लोगों ने पीएम पोषण स्कीम के बारे में बात की थी। हाल ही में केंद्र सरकार ने यहाँ पर बोला है स्टेट गवर्नमेंट से, यूनियन टेरिटरी से कि आप लोग अपने पीएम पोषण स्कीम में मिलेट्स को भी इंट्रोड्यूस करो। ठीक है, मिलेट्स के बेनिफिट्स क्या होते हैं, क्या होता है मिलेट्स, मैंने आप लोग को यहाँ पर इसके बारे में डिटेल से बताया। पीएम पोषण स्कीम क्या है मैंने आप लोगों को बताया। पीएम पोषण स्कीम के फीचर्स क्या क्या हैं, एक एक बात हम लोगों ने अभी डिटेल में थोड़ी देर पहले ही की है। प्लस उसके बाद जो मिलेट्स हैं उसको इंट्रोड्यूस करने की ज़रूरत क्यों है, मैंने आप लोग को ये बताया कि हमारे कंट्री में मालन्यूट्रिशन वगैरह ज़्यादा देखने को मिलेगा, हमारी रैंकिंग ज़्यादा अच्छी है नहीं, खासकर हंगर के मामले में। उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने डिस्कस किया कोआला के बारे में। कोआला एक एंडेंजर्ड स्पीशी है और ऑस्ट्रेलिया ने इसको एंडेंजर्ड स्पीशी के अंदर डिक्लेयर कर दिया है। कोआला को क्या क्या परेशानी हुई है ऑस्ट्रेलिया में, मैंने आप लोगों को बताया। प्लस ये भी हम लोगों ने डिस्कस किया कि आखिरकार कोआला का साइंटिफिक नेम क्या है। साइंटिफिक नेम है फैस्कोरिलेटस सेनेरस करके यह नाम देखने को मिलेगा। कहाँ पर पाया जाता है मैंने आप लोगों को बताया। इसका आईयूसीएन स्टेटस क्या है, प्लस इसको थ्रेट क्या है वो हम लोगों ने समझा। अगले आर्टिकल में हम लोगों ने महाराजा सूरजमल के बारे में बात की। क्यों चर्चा में, क्योंकि हमारे प्राइम मिनिस्टर ने इनकी जयंती पर अभी ट्रिब्यूट पे किया है। महाराजा सूरजमल कौन थे मैंने अभी आप लोग को इनके बारे में काफ़ी डिटेल से बताया। प्लस यहाँ पर इनका रिलेशन बैटल ऑफ पानीपत से क्या था वो भी मैंने आप लोगों को बताया। अगले आर्टिकल में हमने कॉलेजियम सिस्टम के बारे में डिस्कशन किया। कॉलेजियम सिस्टम क्या है, जजेस का कैसे अपॉइंटमेंट होता है, हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने इस प्रकार का एक रिकमेंडेशन दिया है, कैसे इवॉल्व हुआ, अलग अलग केसेस आए, कैसे कॉलेजियम सिस्टम बना, कॉलेजियम सिस्टम को हेड करते हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, चार और जजेस होते हैं, प्लस जुडिशियल अपॉइंटमेंट कैसे होता है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को कैसे अपॉइंट किया जाता है, सुप्रीम कोर्ट के जजेस को कैसे अपॉइंट किया जाता है, ये सारी बातें मैंने अभी आप लोग को थोड़ी देर पहले बताई हैं। फिर उसके बाद हमने इन क्वेश्चंस को देखा, फिर उसके बाद यहाँ पर इन क्वेश्चंस के आंसर को भी देखा। नाउ इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।